वाल्मीकि जी ने अपनी रामायण लिखी और आपको ताज्जुब होगा, आपको बता दूं, राम जी के जन्म के पहले ही रामायण लिख कराते हैं। Swami Prasad Maurya अपने स्वार्थ के लिए अपनी किडनी गुर्दा भी बेच सकते हैं। ओ, ओ बाके यार, ताड़े रहने का मतलब है देखे रहना, ध्यान रखना। कौम है शिक्षक। एक शिक्षक से हम हार के वापस आ गए, उसका नाम था चोटी वाला चाणक्य। तो चाणक्य ने अकेले परास्त करके भेज दिया और अखंड भारत का राज वो जिसके अंदर सरलता हो, गंभीरता हो, जिसके अंदर राष्ट्र के प्रति मर मिटने की भावना हो, जिसके अंदर ऐसे मूर्ख व्यक्ति से मैं चैलेंज देता हूं Swami Prasad Maurya को, अगर वो अपने एक बाप की औलाद हैं। स्वामी प्रसाद अखिलेश की कुंडली देख चुका हूं, अगर अखिलेश जी देख रहे हैं तो सुन लें। अगर ऐसे तथाकथित मूर्ख व्यक्ति का वो सम-, सबसे आह्वान करता हूं कि dhirendra krishna shastri का पूरी तरह से समर्थन करें, सोशल मीडिया पे करें, प्रिंट मीडिया में करें, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में करें। मूर्खों को सबक सिखाएं, जहां जाएं चौक चौराहे पे इनको जूते की माला पहनाई जाए। देश में जो रहेंगे कायदे से वो फायदे में रहेंगे, जो कायदे से नहीं रहेंगे उनको कायदे से रहना सिखाया जाएगा। क्या की संपत्ति की जांच करा ली जाए, पूरी जिंदगी जेल काटेगा ये नालायक आदमी। जात की राजनीति करके वामपंथियों के हाथों की कठपुतली है Swami Prasad Maurya. इसको विदेशों से पैसा मिलता है ऐसे कमेंट करने का, करोड़ों रुपए मिला होगा इस बात को बोलने का उसे।
आप सभी को Ayodhya से राम राम। दोस्तों, आज हम भगवान श्री राम के सम्मुख बैठकर Ayodhya के संत कथावाचक ज्योतिषाचार्य डॉक्टर ramanand ji maharaj जी के साथ में बैठे हुए हैं, जो कि आज के टाइम में आप सभी देख रहे हैं कि सनातन संस्कृति को कितना बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, उसके ऊपर कितने प्रश्न खड़े हो रहे हैं। तमाम अलग-अलग नेता अपनी-अपनी बातें रख रहे हैं, चाहे वो ramcharit manas को लेकर हो, चाहे वो सनातन धर्म को लेकर हो। तो इस विषय पर ramanand ji maharaj क्या सोचते हैं, क्या विचार रखते हैं, आइए उनसे बातचीत करने का हम प्रयास करते हैं। सबसे पहले महाराज जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आपका स्वागत है।
जय सिया राम।
महाराज जी, आप पिछले कई दिनों से लगातार देख रहे हैं किस तरह सनातन संस्कृति पर, सनातन धर्म को लेकर तमाम प्रश्न खड़े किए जा रहे हैं। आप देख रहे हैं Swami Prasad Maurya जो कि समाजवादी पार्टी के नेता हैं, उनका कहना कि सनातन धर्म में पिछड़ों का, दलितों का अपमान है, ऐसे धर्म को मैं नमस्कार करता हूं। तो प्रश्न अब ये उठ रहा है कि वास्तव में जो आम आदमी आपको सुनेगा, सनातन धर्म को वो किस रूप में समझे, क्या है सनातन धर्म?
बोलिए सत्य सनातन धर्म की जय। सत्य सनातन धर्म पे Swami Prasad Maurya पहले नहीं हैं आक्षेप करने वाले। और ramcharit manas संवत सोलह सौ इकतीसा आज की लिखी गई नहीं है। अच्छा, ramcharit manas की बात करने से पहले रामायण की बात करना बहुत जरूरी है। रामायण के रचयिता कौन थे?
रामायण के रचयिता थे आदि कवि वाल्मीकि जी। वो कौन थे बताने की जरूरत नहीं है, ब्राह्मण ने ही उनको पूजा। हनुमान जी ने एक ग्रंथ की रचना की थी जिसका नाम था हनुमान नाटक। हनुमान रामायण जो लिखी गई, उसी समय वाल्मीकि जी ने अपनी रामायण लिखी। और आपको ताज्जुब होगा, आपको बता दूं, राम जी के जन्म के पहले ही रामायण लिखी जा चुकी थी, वाल्मीकि रामायण। राम जी ने वही किया जो वाल्मीकि जी ने लिख दिया था, और वाल्मीकि जी लिख दिए, वाल्मीकि जी से पूछ पूछ के राम जी ने नहीं किया, जो किया वो पहले ही पर्चे में लिखा जा चुका था। यही सनातन धर्म की महिमा है, सनातन धर्म का चमत्कार है। यहाँ जो हनुमान जी महाराज हैं हमारे, अष्ट सिद्धि नवनिधि के दाता, असबर दीन जानकी माता। अब रही बात स्वामी प्रसाद की, उनके नाम में ही प्रसाद लगा हुआ है। प्रसाद का मतलब क्या होता है आप जानते हैं। आप श्री धाम Ayodhya में बैठे हुए हैं, रघुनाथ जी सामने हैं। प्रसाद का मतलब क्या होता है? स्वामी प्रसाद के पिताजी ने उनका नाम स्वामी प्रसाद इसीलिए रखा कि वो सनातन धर्मावलंबी थे, सनातन धर्म को मानते थे।
इसलिए वो तो नमस्कार कर रहे हैं उसको।
Swami Prasad Maurya कुंडली दिखवाते हैं, Swami Prasad Maurya लौंग इलायची से हवन भी कराते हैं, Swami Prasad Maurya अपने स्वार्थ के लिए अपनी किडनी गुर्दा भी बेच सकते हैं। वो Swami Prasad Maurya हैं। Swami Prasad Maurya की चर्चा का यही मकसद नहीं है। यहाँ मकसद है सनातन धर्म पे आक्षेप उन्होंने किया है, उसका उनको प्रतिकारात्मक जवाब मिलना चाहिए। यह ramcharit manas आपके सामने रखी हुई है, यह पचास वर्ष पुरानी है, आज की लिखी ही नहीं है, यह पचास वर्ष पुरानी छपी हुई है। और इसमें लिखा हुआ है, ढोल गंवार शूद्र पशुनारी सकल ताड़ना के अधिकारी।
क्या मतलब होगा इसका? इसी को लेकर तो विवाद मचा है।
ramcharit manas तो स्वामी तुलसीदास जी ने Ayodhya में बैठ के लिखी है। और आपने एक प्रसिद्ध गीत सुना होगा कि ताड़े रहियो ओ बाके यार। ताड़े रहने का मतलब है देखे रहना, ध्यान रखना, सावधान रहना। अभी जानवर जब आप खेत में कभी गाय चराने जाते हैं, Swami Prasad Maurya जब अपने बचपन में भैंस चराने जाते थे और वहां बैठ के Swami Prasad Maurya जी जब ताश खेलते थे, उनके गांव में जाके पूछिएगा उनका इतिहास आप कि ये क्या करते थे।
उस समय यह कहा जाता था, भैया जानवर को ताड़े रहा नहीं केहू का खेतवा चल ले, नुकसान कर देगा। जो अशिक्षित व्यक्ति है, कम पढ़ा लिखा है, मूढ़ व्यक्ति है, कम बुद्धि का है, बैल बुद्धि है, बम्मल टाइप का व्यक्ति है, उसको कहा जाता है ध्यान देना नहीं नुकसान कर देगा। एक बाल्टी पानी नादे में डालना, वो चार डाल देगा। समझे आप? नारी को इसीलिए कहा गया कि नारी ये वो देश है जहां नारियों का कितना सम्मान था, जहां माता सीता स्वयंवर अपना चुनती हैं। यहां स्वयंवर का इतिहास रहा है। यहां दिन में शादियां होती थीं, रात्रि में शादियां अशुभ मानी जाती थीं। इस्लामिक आक्रांता जब भारत आए तो डर के मारे रात में शादियां होने लग गई। हमारी संस्कृति समथिंग बारह से चौदह सौ वर्ष तक गुलाम रही है मिश्रा जी, चौदह सौ वर्ष। फिर भी सनातन धर्म खत्म नहीं हुआ। उसका एक ही कारण है, वह कारण है ब्राह्मण। सिकंदर जब यहां से हार के लौटा, महाराज पुरु से हार के लौटा, लौटते समय पुर्तगाली आ रहे थे भारत पे आक्रमण करने। पुर्तगालियों ने पूछा, अरे सिकंदर महान, आपने तो पूरी दुनिया जीत ली, खाली हाथ कैसे जा रहे हो? तो उन्होंने कहा, देखो यार तुम जा रहे हो, एक बात का ध्यान देना, वहां एक कौम है शिक्षक। एक शिक्षक से हम हार के वापस आ गए, उसका नाम था चोटी वाला चाणक्य। तो चाणक्य ने अकेले परास्त करके भेज दिया और अखंड भारत का राजा किसको बनाया? अब मैं आ रहा हूं आपके प्रश्न पर। वो भी मौर्यवंशी ही थे, वो भी मौर्यवंशी क्षत्रिय थे, चंद्रगुप्त मौर्य। उनको राजा बनाया। वो चाहते अपने भतीजे को बना सकते थे, किसी ब्राह्मण को बनाते सकते थे। ब्राह्मण कभी जातिवाद होता ही नहीं है ब्राह्मण के अंदर, और ब्राह्मण कोई जाति भी नहीं है। ब्राह्मण एक जीवन जीने का सलीका है, एक परंपरा है ब्राह्मण की। ब्राह्मण वो जिसके अंदर सरलता हो, गंभीरता हो, जिसके अंदर राष्ट्र के प्रति मर मिटने की भावना हो, जिसके अंदर उदारता हो, जिसके अंदर भूखे पेट हो लेकिन राष्ट्र के बारे में सोचे, देश के बारे में सोचे, जो भारत के बारे में सोचे, सनातन धर्म के बारे में सोचे, वो ब्राह्मण है। जो सब कुछ न्यौछावर कर दे सनातन धर्म के लिए, वो ब्राह्मण है। जो भूखे पेट रह करके सुबह, ब्राह्मण मतलब सुबह तीन बजे उठना, ब्राह्मण मतलब सुबह चार बजे नहा धो के ठाकुर जी की सेवा करना, ब्राह्मण मतलब भूखे पेट ठाकुर जी की उपासना करना, देश की रक्षा का संकल्प लेके अड़े रहना, लड़ते रहना, ये है ब्राह्मण।
Swami, Swami Prasad Maurya का यही कहना है कि जो मैंने बयान दिया है मैंने गलत नहीं दिया है और इससे केवल तीन परसेंट को दिक्कत हो रही है और मेरी लड़ाई भी उन्हीं के साथ में है और किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है।
Swami Prasad Maurya के वचन से किसी को दिक्कत नहीं है। Swami Prasad Maurya से आप अपेक्षा क्या कर सकते हैं? ऐसे मूर्ख व्यक्ति से मैं चैलेंज देता हूं Swami Prasad Maurya को, अगर वो अपने एक बाप की औलाद हैं। Swami Prasad Maurya, मैं तुम्हें बोल रहा हूं, एक बाप की औलाद हैं, तो ramcharit manas की पांच चौपाइयों की व्याख्या कर दें वो, मात्र पांच चौपाई। ramcharit manas में एक हजार दोहे हैं, दस हजार चौपाइयां हैं। उन्नीस सौ इकतीस में लिखा गया ग्रंथ है। जिस व्यक्ति ने लिखा है वह घर बार छोड़ करके साधु हो गया था, उसका कोई स्वार्थ नहीं था। सनातन धर्म के जितने भी ग्रंथ हैं, ये बताइए महाभारत किसने लिखी है? वेदव्यास जी ने। किस जाति से आते हैं बताइए आप? वेदव्यास जी किस जाति से आते हैं? निषाद राज की, उनकी मां निषाद राज थी। उन्होंने कितने ग्रंथ लिखे हैं, उनको हम पूजा करते हैं। व्यास जी को हम क्या कहते हैं? व्यास भगवान की जय। ब्राह्मण पूजा करता है व्यास भगवान की, जाति देख के नहीं, कर्म देख के। ब्राह्मण पूजा करता है राम की, जाति देख के नहीं, कर्म देख करके। ब्राह्मण बामन भगवान की पूजा नहीं करता क्योंकि उन्होंने बलि से मांग लिया था उनका राज। ब्राह्मण परशुराम जी की पूजा नहीं करता, बहुत कम करते हैं ब्राह्मण। क्यों? क्योंकि ब्राह्मण जी के, परशुराम जी के अंदर आवेश था, दुर्वासा जी के अंदर आवेश था, लेकिन वेदव्यास जी की पूजा होती है। वाल्मीकि जी की आज भी हम पूजा करते हैं। हम रामायण पढ़ने के पहले उनकी आरती उतारते हैं वाल्मीकि जी की। हम सुग्रीव की पूजा करते हैं, हम रसखान, रहीम, कबीर, मीरा की पूजा करते हैं। ब्राह्मण हमेशा जो योग्य रहा है उसको आगे बढ़ाया है। और ये जो swami prasad maurya जैसे लोग हैं, इनके साथ इनके मौर्यवंशी मौर्य लोग इनके साथ नहीं है, है इनके साथ कोई नहीं। और मूलभूत बात पे आते हैं, दो हज़ार चौबीस का चुनाव।
तो आप तो देख रहे हैं जब से अ- अखिलेश यादव, जब ये जब बयान आया swami prasad maurya का, उसके बाद में तो अखिलेश यादव ने उनको पार्टी का महासचिव बना दिया है। कहीं ना कहीं एक तरीके से उनको रिवार्ड मिल रहा है पार्टी में।
मैं आपके इस यूट्यूब चैनल पे बड़ी जिम्मेदारी के साथ बोलता हूं, तेईस विधायकों की भविष्यवाणी मैंने की थी दो हज़ार बाईस के चुनाव में, सारे के सारे जीते हैं, कोई हारा नहीं तेईस विधायक। और मैं आपके चैनल पे बड़ी जिम्मेदारी से दावे के साथ बोल रहा हूं, माननीय सम्माननीय हमारे अखिलेश यादव जी, दो हज़ार चौबीस में आप दो से तीन सीट पाएंगे, इसके अलावा सारी सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास जा रही है। जो सनातन धर्म की बात करेगा भारत पर वही राज करेगा। सत्ताईस में भी अखिलेश आएंगे नहीं, ये मेरी भविष्यवाणी है। मैं अखिलेश की कुंडली देख चुका हूं, अगर अखिलेश जी देख रहे हैं तो सुन लें। अगर ऐसे तथाकथित मूर्ख व्यक्ति का वो सम-, सम्मान करते हैं, उसको आगे बढ़ाने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं और सनातन धर्म को टारगेट कर रहे हैं, कृष्ण और राम को टारगेट कर रहे हैं, वो यदुकुल हैं, यदु-, यदुवंशी क्षत्रिय हैं, वो उनके ऊपर समाज का दायित्व है, सनातन धर्म का दायित्व है। और अगर ऐसा व्यक्ति सिर्फ वोट की राजनीति के लिए सनातन धर्म को गाली देने वाले का समर्थन करता है तो मैं गारंटी से कह रहा हूं वो सत्ताईस में भी नहीं आएंगे। अब आप, मैं आपको पिछले बार भी आपके ऊपर भविष्यवाणी किया था, उन्नीस में भी आपके ऊपर भविष्यवाणी किया था कि उन्नीस में आएंगे, मोदी जी आए, योगी जी को किसी ने रोक नहीं पाया, और चौबीस में मोदी जी आ रहे हैं, साढ़े तीन सौ सीट के आसपास उनकी सीट रहेगी। आपके चैनल पर बड़ी जिम्मेदारी के साथ बोल रहा हूं।
अब आगे अपना प्रश्न करें आप।
महाराज जी, आप देख रहे हैं बीते दिनों अभी Bageshwer dham sarkar को लेकर इतना विवाद मचा हुआ था, न्यूज़ चैनल पर आप लगातार कवरेज देख रहे थे, उनके interview आ रहे थे, तमाम सारे विरोधी टारगेट कर रहे थे सनातन धर्म को लेकर। आपको लगता है कि वो अंधविश्वास फैला रहे हैं Ayodhya से? आप क्या उनके बारे में कहना चाहेंगे? आप उनका समर्थन करते हैं या आप अंधविश्वासी मानते हैं?
देखिए, मैं हमेशा से, मैं तो सात वर्ष की अवस्था से गुरुकुल का छात्र रहा हूँ। तो गुरुकुल में मेरा अध्ययन हुआ, जहाँ हमारे साथ निषाद राज्य के बच्चे पढ़ते थे, हमारे साथ क्षत्रिय भी पढ़ते थे, हमारे साथ हर वर्ग के लोग पढ़े हैं। मैं जाति व्यवस्था को नहीं मानता, वर्ण व्यवस्था को मानता हूँ कि जो जिस योग्य हो, जो पढ़ने में कुशल है वो पढ़ाए, जो ताकतवर है वो देश की रक्षा करे, जो बुद्धिमान है वो देश में व्यापार करे, और जिसके अंदर सेवा की भावना है वो देश के देशवासियों की सेवा करे। ये है वर्ण व्यवस्था। वर्ण व्यवस्था का जाति व्यवस्था से कोई लेना देना नहीं है। और रही बात, मैं ब्राह्मणों के लिए पहले एक बात क्लियर कर दूं, जो ब्राह्मण जन्मना कर्मणा ब्राह्मण नहीं है, जन्म से ब्राह्मण हैं लेकिन कर्म से ब्राह्मण नहीं है, मैं नहीं कहूंगा समाज से कि उनका सम्मान करे। अगर आप जन्म से ब्राह्मण हैं और कर्म से भी आप ब्राह्मण हो, धी विद्या सत्य अक्रोध हो, दस प्रकार के जिसके अंदर गुण हो, जो विनयी हो, जो सीलवान हो, जो धीरवान हो, जो समाज को साथ लेके चले, जो नशा पत्ती ना करे, जो जननी समझ नहीं पर नारी, सभी महिलाओं का सम्मान करे, ब्राह्मण वो है। अगर ऐसा कर्म नहीं कर रहा कोई ब्राह्मण कह रहा है तो वो भी swami prasad maurya की ही कैटेगरी में आता है। तो ब्राह्मण एक व्यवस्था है, क्षत्रिय एक व्यवस्था है जो राष्ट्र को चलाती है, वर्ण व्यवस्था से राष्ट्र का संचालन होता है। अब आते हैं dhirendra krishna shastri जी के मुद्दे पर। ये पहली बार नहीं है कि धीरेन्द्र कृष्ण जी चमत्कार कर रहे हैं, ये तो वही परंपरा है जो देवरहवा बाबा जी की थी। आपने नाम सुना है कि नहीं? माननीय इंदिरा गांधी जी जाती थी कि नहीं जाती थी? राजीव गांधी जी गए कि नहीं गए? संजय गांधी जी गए कि नहीं गए? माननीय मुलायम सिंह यादव जी जाके उनको प्रणाम करते थे। और अखिलेश जी को बता दूं, इनके घर में तो रोज पूजा होती है, सारे करोड़ों के अनुष्ठान लोग कराते हैं कि हमारी सरकार बन जाए। पार्टी की पूजा अलग से होती है, व्यक्तिगत पूजाएं अलग से होती हैं, ब्राह्मण ही कराते हैं और ब्राह्मण का पैर छूते हैं लोग, सम्मान करते हैं, आशीर्वाद लेते हैं। तो dhirendra krishna shastri जी हमारे सनातन धर्म के भले ही कुछ दिन के लिए हों, आगे उनकी स्थिति क्या रहेगी मैं नहीं जानता, लेकिन वो पोस्टर बॉय हैं। मैं सभी हमारे समाज के, सनातन धर्म समाज के जितने भी युवा देश भर में पूरे विश्व में फैले हैं, सबसे आह्वान करता हूं कि dhirendra krishna shastri का पूरी तरह से समर्थन करें, सोशल मीडिया पे करें, प्रिंट मीडिया में करें, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में करें, जहां तहां चौक चौराहे पे बैठें, dhirendra krishna shastri की बातों को आगे बढ़ाएं।
ये कोई नई चीज नहीं है। देवरावा बाबा करते थे, योगानंद जी करते थे, बहुत से ऐसे संत हुए हमारे Ayodhya में, तमाम संत ऐसे हुए हैं जो एक ही रूप में यहां होते थे, एक ही रूप में ठाकुर जी का दर्शन करने चले जाते थे। राम जी को प्यास लगती थी और महाराज जी को पता चल जाता था। यहीं पे क्या नाम है, हनुमान बाग है, संत गोपाल दास जी रहते थे। ठाकुर जी को पानी रखना पुजारी जी भूल जाएं तो रात को आते थे, कहते पानी रखो, ठाकुर जी को प्यास लगी है। कैसे पता चल जाता था? तो जिस बंदर ने इमली ही चखी वह स्वाद सुधाई का जाने ही क्या, और जिसने नहीं प्रेम किया हरिसो वह प्रेम की रीत को जाने ही क्या। तो जिसको भाव नहीं है, भक्ति नहीं है, उससे आप क्या आशा कर सकते हैं कि वो सनातन धर्म के बारे में अच्छी भाषा का उपयोग करेगा? मैं सभी सनातन धर्मावलंबियों से आग्रह करता हूं, आह्वान करता हूं, निवेदन करता हूं कि swami prasad maurya जैसे मूर्खों को सबक सिखाएं। जहां जाएं चौक चौराहे पे इनको जूते की माला पहनाई जाए। और इनको भारतीय जनता पार्टी से भी निवेदन करता हूं, ऐसे नेताओं को जो स्वार्थ के लिए अपनी मां बहन बेटी को बेच सकते हैं, इनको कभी भी दोबारा पार्टी में ना लिया जाए। जी।
dhirendra krishna shastri का एक बयान आपने सुना होगा कि वो कह रहे हैं कि आप सभी हमारा समर्थन कीजिए, मैं आप सभी को हिंदू राष्ट्र दूंगा, बना दूंगा इस देश को। इस पर आप क्या कहेंगे?
ये हिंदू राष्ट्र बनाना है, ये उनकी परिभाषा है धीरेन्द्र कृष्ण जी की, लेकिन मैं मानता हूं ये हिंदू राष्ट्र है। हम हिंदू राष्ट्र में ही रह रहे हैं। कोई बाहर से आ गया, सताया हुआ था, गरीब था या आक्रांता ही था, लुटेरा था, डकैत था, आ गया है हमारे यहां, हमने उसको शरण दे दी, रह रहा है। अब कभी-कभी होता नहीं कि हम अपने एक कमरे में किराएदार को टिकट दे दिए किराए पे, कभी-कभी वो कब्जा कर लेता है तो कोर्ट जाना पड़ता है, खाली कराना पड़ता है। बस ये है। इस देश में जो रहेंगे कायदे से वो फायदे में रहेंगे, जो कायदे से नहीं रहेंगे उनको कायदे से रहना सिखाया जाएगा।
सर, सबसे बड़ा प्रश्न ये उठ रहा है, तमाम सारे लोग प्रश्न कर रहे हैं कि जिन लोगों को जो भी अदर कास्ट के हैं, जैसे अदर धर्म के हैं, जैसे इस्लाम धर्म हो गया, ईसाई हैं, वो लोग अगर हिंदू धर्म अपना रहे हैं उनको किस जाति में रखा जाएगा?
देखिए, हिंदू धर्म नहीं है, धर्म है सनातन धर्म। आप बात सनातन धर्म की करिए, और सनातन धर्म वो है जब सूर्य का जन्म हुआ और जब तक सूर्य है तब तक सनातन धर्म है। सनातन धर्म को कोई मिटा नहीं पाएगा मिश्रा जी।
किस जाति में उनको रखा जाएगा अगर वो
वो अगर आते हैं सनातन धर्म में रहेंगे। आज के, आज के समय में पूरे वर्ल्ड के आपको रिसर्च बता दूं, पिछले पांच सालों में सबसे ज्यादा कन्वर्जन लोगों का सनातन धर्म में हुआ है। आपको बता रहा हूं, बहुत तेजी से रसिया में साठ परसेंट आबादी सनातन धर्म की हो गई है। ब्रिटेन में सनातन धर्म बढ़ रहा है, क्योंकि सनातन धर्म का मतलब जानते हैं क्या है? सुकून, शांति, प्रेम, करुणा, धीर, गंभीर, सरल, सरलता, समन्वयता, सौहार्द।
सनातन धर्मी हिंदू व्यक्ति कभी युद्ध छेड़ता नहीं है। हमारा धर्म सबको स्वीकार करने वाला धर्म है। वसुधैव कुटुंबकम, कुटुंबकम की भावना हमारे धर्म में रहती है। ऐसा है हमारा धर्म।
लेकिन महाराज जी, ये भी देखा जा रहा है, बहुत बड़ी संख्या में ये प्रश्न उठ रहा है कि एक बड़ी आबादी ऐसी कन्वर्ट हो रही है जो किसी भी धर्म को नहीं मानती। अभी आपने ब्रिटेन का जिक्र किया, वहाँ पर एक बड़ी आबादी ऐसी है जो किसी भी धर्म को ही नहीं मानती है। इस पर आप क्या कहेंगे?
आपको मैं विज्ञान के बारे में बताऊं, आज के समय में पूरी दुनिया में सबसे बड़ी समस्या क्या है जानते हैं? नर्वस ब्रेकडाउन की। आपके पास चिंता का कोई इलाज है मेडिकल साइंस में? पूरे वर्ल्ड के मेडिकल साइंस में चिंता का कोई इलाज नहीं है, तनाव का कोई इलाज नहीं है, डिप्रेशन का, अवसाद का कोई इलाज नहीं है, डर का कोई इलाज नहीं है। आपको डर लगता है कभी कभी, उसका कोई इलाज ही नहीं है। लेकिन हमारे सनातन धर्म में है आस्था। जो आज का आधुनिक विज्ञान है उसने भी मान लिया। जितने आधुनिक विज्ञानियों से आप interview लीजिए उनका, जितने मनोचिकित्सक हैं वो क्या कहेंगे, जितने भी व्यक्ति को जीवन में आस्था है, जो किसी धर्म से जुड़ा हुआ, जिसके अंदर आस्था है, श्रद्धा है, करुणा है, उसको कभी नर्वस ब्रेकडाउन नहीं होता। नर्वस ब्रेकडाउन की समस्या उन्हीं को होती है जिनके अंदर आस्था नहीं है, जो ईश्वर को नहीं मानते, गॉड को नहीं मानते। ये आप जान लीजिए। तो सब सनातन धर्म में आएंगे। एक समय ऐसा था जब त्रेता पूरा हो रहा था और द्वापर की, द्वापर का आगमन हो रहा था कि भूमि सप्त सागर मेखला, एक भूप रघुपति कोसला। सातों सागर पे, नौ द्वीपों पे राम जी का शासन था। इसीलिए अमेरिका में भी शिवलिंग मिलता है, क्योंकि राम जी शिव जी को पूजते थे और शिव जी राम जी को पूजते थे। हमारा धर्म है, हम, हम जाते हैं महाराज जी को प्रणाम करते हैं, किसी तो महाराज जी लोग हमें प्रणाम करते हैं। ये हमारा धर्म है। हम सम्मान देना जानते हैं, सेवा करना जानते हैं। सेवा सम्मान लेने की हमारी अभिलाषा नहीं रहती। ऐसी सनातन धर्म की विचारशीलता है। और रही बात ब्राह्मण की, बड़ी ब्राह्मण की चल रही है तीन परसेंट, अठारह परसेंट, सात परसेंट। ब्राह्मण हमेशा से सभी चिंता तनावों से मुक्त होकर के राष्ट्र को आगे बढ़ाने की उपासना में लगा हुआ है। आज भी अजीत डोभाल किस वर्ण व्यवस्था से आते हैं? पीके मिश्रा, नृपेंद्र मिश्रा, एस जयशंकर, सुषमा स्वराज, ये सब किस वर्ण व्यवस्था से आते हैं? अटल बिहारी वाजपेयी, इनकी, इनकी क्या है? Swami Prasad Maurya की संपत्ति की जांच करा ली जाए, पूरी जिंदगी जेल काटेगा ये नालायक आदमी। इतनी संपत्ति इसने कमा रखी है, अवैध तरीके से कमा रखी है। और माननीय अखिलेश यादव जी की तो संपत्ति की जांच चल रही है, माननीय मायावती जी की तो चल रही है। हमारा धर्म सिखाता है सबका सम्मान करना। हम दूसरों को छेड़ते नहीं हैं, लेकिन हमें जो छेड़ दे हम उन्हें छोड़ते भी नहीं हैं। अब समय आ गया है, जिस प्रकार एक अकेला लड़का छब्बीस साल का dhirendra krishna shastri ने आवाज उठाई है, तो मैं सभी सनातन प्रेमियों से कहता हूं उस बच्चे का साथ दीजिए। मैं बच्चा इसलिए बोल रहा हूं कि उम्र क्या है? उनके पास सिद्धि है, शक्ति है, उसका सम्मान होना चाहिए, प्रणाम होना चाहिए, लेकिन उनकी उम्र भी तो है। उनकी गरीबी को देखिए, कितनी गरीबी में धीरेन्द्र कृष्ण ने जीवन बिताया है। जब वो भूखे प्यासे मर रहे थे, उनके पास खाने को नहीं था, सोने को नहीं था, तो ये मीडिया लोग गए थे उनके पीछे। आपको सच बताऊं, उनके पास सही में सिद्धि है और जो उनके खिलाफ बोलेगा वो बीच पब्लिक में नंगा हो जाएगा। और swami prasad maurya को मैं फिर आपको चैलेंज दे रहा हूं और उनको भी चैलेंज दे रहा हूं कि उन तक यह अपना interview आप पहुंचाइए, उनसे कह दीजिए मात्र पांच चौपाई, कोई भी चौपाई चुन लें, वो हमें उस विषय में कमेंट नहीं करना चाहिए जिसका हमें अध्ययन ना हो। इस बात को तो आप जानते ही होंगे। उसने जीवन में ramcharit manas पढ़ा नहीं, स्कूल कभी गया नहीं, उसको निरक्षर आदमी, उसको आता क्या है swami prasad maurya को? वो तो जात की राजनीति करके वामपंथियों के हाथों की कठपुतली है swami prasad maurya. इसको विदेशों से पैसा मिलता है ऐसे कमेंट करने का, करोड़ों रुपए मिला होगा इस बात को बोलने का उसे। आप उसके बैंक की जांच कराए सरकार, अभी सब पानी का पानी और दूध का दूध पता चल जाएगा। और रही बात, फिर बोल दूं, जिस वजह से ये लोग कर रहे हैं, जिस वजह से कर रहे हैं कि लोग 24 में 10-5 सीट पा जाएंगे, राम राज फिर आएगा, भगवा फिर लहराएगा। इस अवध की धरती से बोल रहा हूं, ज्योतिषाचार्य डॉक्टर राम, डॉक्टर रामानंद जी महाराज, ज्योतिषी भी हूं मैं, भविष्यवाणी भी करता हूं। अखिलेश यादव झुंझुना बजाइए, आने वाले नहीं हैं आप। 24 में बहुत बुरी हार होने वाली है और प्रचंड वोटों से योगी जी, मोदी जी दोबारा आ रहे हैं।
दोस्तों, अभी तक आप सभी Ayodhya से संत कथावाचक ज्योतिषाचार्य डॉक्टर रामानंद जी महाराज जी को सुन रहे थे, जो कि हमने इस विवाद को लेकर जो सनातन धर्म के ऊपर ये इतना प्रश्न उठ रहा है, Bageshwer dham sarkar के ऊपर इतने प्रश्न खड़े हो रहे हैं, इन सब पर मैंने फोकस किया, प्रश्न किया और इस पर खुलकर महाराज जी का जवाब आया। महाराज जी ने एक चुनौती दिया swami prasad maurya को कि अगर वो ramcharit manas का पाँच चौपाई लिख कर दिखा दें तो मैं मान जाऊँगा कि वो ramcharit manas पढ़े हैं। तो इस अब देखना है कि इस चुनौती को स्वीकार करते हैं या नहीं। तो तमाम सारे और भी, भी विषयों पर हमने फोकस किया, चाहे वो हिंदू राष्ट्र का जिक्र हो, चाहे वो अंधविश्वास का सनातन धर्म में जिक्र हो, जो प्रश्न लग उठ रहे हैं इन सब पर खुलकर जवाब आया रामानंद जी महाराज का। तो आप सभी इस वीडियो को सुनिए और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर करिए, ताकि जो लोग इस प्रश्न से घबरा रहे हैं, परेशान हो रहे हैं या जिनको जानकारी नहीं मिल पा रही है, उन सभी को इस वीडियो के माध्यम से सनातन धर्म के बारे में जानकारी मिल सके। आप सभी इस, इस वीडियो को सुनिए और शेयर करिए।
सत्य सनातन धर्म की।
महाराज जी, आपने हमारे साथ बातचीत किया, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। आपके जो सब्सक्राइबर हैं, जो भी युवा और लोग आपसे जुड़े हुए हैं, उन सबकी भी मैं शुभकामनाएं देता हूं और निवेदन भी करता हूं कि मिश्रा जी के चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और इस चैनल को आगे बढ़ाएं, क्योंकि मिश्रा जी निस्वार्थ भाव से बहुत सारे साधु संतों का interview लेते रहते हैं और हम लोगों का आशीर्वाद आपके साथ है, आपके चैनल के साथ है और आपके जुड़े हुए लोगों के साथ भी है।
धन्यवाद।